In audio.
So hello everyone, स्वागत है आप सभी का एक और मजेदार इंटरेस्टिंग लेक्चर में। आज हम शुरू करने जा रहे हैं एक और नया चैप्टर। देखो भाई, धीरे धीरे सारे के सारे जो चैप्टर है एक एक करके हम खत्म कर रहे हैं, सब फटाफट फटाफट। बहुत मजा आ रहा है यार, आप लोगों को भी बहुत मजा आने वाला है, जरा भी टेंशन नहीं लेना है। सो, आज क्या करेंगे सर? बेटा आज हम करेंगे क्लास टेंथ हमारे महाराष्ट्र बोर्ड यानी SSC Board का ज्योमेट्री के अंदर चैप्टर नंबर फोर। सर अलजेब्रा करा रहे थे ना तुम तो, प्रोबेबिलिटी खत्म हो गया ना दादा। चौथा चैप्टर जो पांचवा चैप्टर था संभाव्यता प्रोबेबिलिटी, वो हुआ फिनिश। अलजेब्रा के अंदर अब <clears throat> दो ही चैप्टर है, फाइनेंशियल प्लानिंग और स्टैटिस्टिक्स, जो डिलीट हो गया, ठीक है, तो वो नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो जितना है मैंने करा दिया, वो उसमें से बोर्ड में कोई प्रश्न नहीं आएगा। हाँ, जिसको लगता है नहीं सर मेरे को जनरल नॉलेज चाहिए, मुझे सीखना है, सीखो, सीख सकते हो, बट उसमें से बोर्ड में क्वेश्चन नहीं आएगा। अब देखो ये चैप्टर नंबर फोर ज्योमेट्री में कर रहे हैं। ऑलरेडी हमने <clears throat> पाइथागोरस थ्योरम कर लिया था, सर्कल कर लिया था ज्योमेट्री के अंदर। अब आगे करेंगे। यस, मृणाल आ गए, Mrinal Bhavsar, very good, you look so cute. अरे बाप रे नमन। <laughs> यस यस यस, सभी दोस्तों में शेयर करो, अपने स्कूल के बच्चों को बुलाओ यार, किधर है वो लोग, बहुत मजेदार लेक्चर होने वाला है, बहुत मजा आने वाला है। पहला लेक्चर है, देख लो इधर भाई, ज्योमेट्री में कौन सा चैप्टर सर? Geometry construction. कुछ बच्चे सोच रहे सर हमारी स्कूल की एग्जाम में सब आने वाला है, प्रीलियम मिलियम में सब कभी होगा, फटाफट खत्म हो जाएगा। सार्थक बोलता है सर आज आप पांच नंबर पे ट्रेंडिंग में है। हाँ भाई हाँ, पांच नंबर पे, चार नंबर पे ट्रेंड कर रहे थे, पांच चार पांच। यस यस यार, मुशर्रफ भी आया है, सब बता रहे, थैंक यू यार, आप हमारे दूसरे चैनल को भी फॉलो करते हैं, ये तीसरा चैनल है। सो बहुत बहुत धन्यवाद यार, तुमने हमारा जो कल का लेक्चर है पूरे मतलब पूरे इंडिया में पांचवें नंबर चौथे नंबर पे चल रहा था, आज ऊपर नीचे हो रहा था, चौथा पांचवा ऐसा। सो बहुत खुशी हुई मुझे भी। तो भाई आज हम क्या करेंगे, ज्योमेट्री कंस्ट्रक्शन, इसमें मैं आपको सब सिखाने वाला हूं। अब ये देखो, ये जो आपका चैप्टर है, बुक आपकी, ये जो बुक देखोगे तो बुक के अंदर ये सब क्या क्या पकाया हुआ है, पकाया हुआ मतलब कि आज क्या सीखना है हमको। <clears throat> तो यहाँ पर बेटा बोला है कि कंस्ट्रक्शन ऑफ ट्राइंगल, जो ट्राइंगल्स होते हैं इस तरह के ट्राइंगल, इसको कंस्ट्रक्ट करना, त्रिभुजों की रचना करना, त्रिकोण बनवने। ओके, कैसे करते हैं, किसी एक ट्राइंगल के सिमिलर दूसरे ट्राइंगल को बनाना, तो कैसे करना वो सीखेंगे।
ओके, और <clears throat> उसमें भी दो अलग अलग टाइप है कि अगर कॉमन वर्टेक्स है, एक वर्टेक्स कॉमन है तो कैसे करना, और तीनों के तीनों वर्टेक्स अलग है तो कैसे करना, मतलब दोनों बिल्कुल अलग अलग ट्रायंगल है तो कैसे करना। और समझो जुड़ुआ है, मतलब जुड़े हुए लोग है, कोई एक पॉइंट कॉमन है, मतलब कि ऐसा ट्रायंगल है और ऐसा ट्रायंगल है, तो एक वर्टेक्स कॉमन है तो कैसे करना, <clears throat> देखेंगे when one vertex is common. तो अब पहले तो ये देखेंगे पहले प्रैक्टिस सेट में कि उसमें आपको समोसे बनाने होंगे बिंगो, एंड दूसरे के अंदर क्या होगा कि आपको किसी भी सर्कल के ऊपर टेंजेंट बनाना होगा। सर कहना क्या चाहते हो? अरे बेटा ऐसा सर्कल होगा एक, इस सर्कल के ऊपर एक ऐसी लाइन ड्रॉ करनी होगी जो इसको छू के जाएगा, टेंजेंट। दूसरा भी हो सकता है सर्कल के ऊपर ऐसा सर्कल होगा, हम ऐसी लाइन ड्रॉ करेंगे जो बाहर से दो दो टेंजेंट होंगे। तो ये दूसरे प्रैक्टिस सेट के अंदर हमें जो है गोल गोल रोटी बनानी होगी, लड्डू बनाने होंगे। ठीक है, ये दूसरा है, कौन सा है, 4.2 के अंदर। <clears throat> ओके, और 4.1 के अंदर समोसा, 4.2 के अंदर लड्डू, 4.1 के अंदर बिंगो समोसा, 4.2 के अंदर गोल गोल रोटी। गोल गोल बोले तो मम्मी की रोटी गोल गोल, पापा का पैसा गोल गोल। तो ये 4.2 में हम करेंगे। समझ में आया? बस ये Geometry Construction है, दो ही प्रैक्टिस सेट है, 4.1 4.2 खत्म हो जाएगा ना दादा। यस यस, 3 भी है क्या? एक मिनट देख लेता हूँ बेटा बुक में। 4.1 दो ही प्रैक्टिस सेट होता है इसमें। <clears throat> हाँ ना, दो ही है, बहुत छोटा है, बहुत मजा आएगा। और जो बच्चे कमजोर रहते हैं ना, <clears throat> जिसको ज्योमेट्री में डर लगता है, ये क्या चैट में चल रहा है? अरे हाँ हाँ हाँ, ओके ओके भाई, अपने दोस्तों में लिंक शेयर कर दो। देखो अभी लेक्चर का लिंक जा रहा है, तुम लोग भी देखा करो ना। कल मालूम है मुझे 5400 लोग देख रहे थे, अभी जहां 80 लोग देख रहे हैं ना, वहां 5400 थे, कितना मजा आया पता है। चलो चलो हिंदी में भी बताना, हाँ आदर्श हिंदी में भी बताऊंगा, टेंशन मत ले रे। ओके चलो, कॉन्ग्रेचुलेशन सभी बोल रहे हैं, बहुत अच्छा भाई। दो ही प्रैक्टिस सेट है, हिंदी इंग्लिश मराठी सब में चलेगा। तो यहाँ पर यार मैं तुझे पहले ना ये क्वेश्चन नहीं बताना चाहता यार, पहले क्वेश्चन नहीं बताना चाहता, पहले मैं तुझे बेसिक बताना चाहता हूँ। तो बेसिक बताने के लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ से शुरू करता हूँ। सो, एकदम शुरू से शुरू करेंगे, जिसको कुछ भी नहीं आता ना उसको। और ये चैप्टर ना बेटा, ये चैप्टर वरदान चैप्टर है, ये चैप्टर है ना ऐसा चैप्टर है ना, ऐसा चैप्टर है ना कि जिसको कुछ भी नहीं आता ना मैथ में, जो एकदम कमजोर है ना, ये चैप्टर का वर मेहरबानी रही ना, वो बच्चा पास हो जाता है मैथ्स में। समझ में आ रहा है? क्योंकि देखो तुमको एक आइडिया बताता हूँ, एक आइडिया बताता हूँ सबके लिए, उन बच्चों के लिए जो बैक बेंचर्स हैं, जिनका पढ़ाई में मन नहीं लगता, बट उनको टेंथ पास करना है, पहले उन बच्चों के लिए।
देख बेटा, अपनी 100 मार्क की एग्जाम होती है, 100 में से पासिंग होता है 35। पहले तो दिमाग में फिट कर ले, 100 में से 35 मार्क आए ना तो यू आर पास। मैथ्स की बात कर रहा हूँ, ओनली मैथ्स, एकदम ध्यान देना, सब लोग सुन सकते हैं। अगर तुम टॉपर हो तो अपने दोस्त को बता सकते हो, ठीक है। अभी इसमें अलजेब्रा होता है 40 मार्क का, ज्योमेट्री होता है 40 मार्क का, और 20 मार्क का ना वो इंटरनल एग्जाम होता है। इंटरनल यानी वो स्कूल में टीचर लेते हैं, 20 मार्क खुद ही दे देते हैं, एमसीक्यू वगैरह लेके। ओके, अभी टोटल हमें लाना होता है 35 मार्क। इस इंटरनल में सबको 16 मार्क के ऊपर ही मिलता है। टीचर जो है वो 16, किसी को 20 में से 16 देते हैं, जो टॉपर बच्चे उसको 20 में से 20 दे देते हैं, किसी को 19 दे देते हैं, किसी को 18 दे देते हैं, किसी को 17 देते हैं। एकदम गधा है उसको कुछ भी नहीं आता है ना तो 16 तो दे ही देते। तो भाई तेरे को कम से कम 16 मार्क्स इधर मिल चुका है। एक काम कर दे अलग कलर से ताकि तुझे समझ में आए। दादा तुझे 16 मार्क्स मिल चुका है। क्या बोलते सर, सच्ची मेरा टीचर नहीं देगा सर, मेरे सर बहुत खड़ूस है, इतना मार्क्स नहीं देते। अरे देगे रे, बहुत ज्यादा तू परेशान किया रहेगा तो 15 तो मिल ही जाएगा, लेकिन किसी को कम नहीं देते। टीचर लोग बहुत अच्छे रहते, तुमको दिखते हैं कड़क बट होते नहीं है, अंदर से बहुत मासूम रहते टीचर, नरम रहते, सोचते हैं मेरा बच्चा कुछ अच्छा करे, इसके लिए तो मारते। समझ में आ रहा है कि कुछ कर, तो ये दे दिया। अभी अपने को देखो 35 मार्क चाहिए था 100 में से, तो 15 मिल गया, अभी 20 की जरूरत है। समझ तुझे अलजेब्रा बहुत अच्छे से आता है, अलजेब्रा बहुत अच्छे से आता है, तूने 40 में से अलजेब्रा में 15 मार्क्स ला दिए, ला दिए। अब तुझे ज्योमेट्री में कितने मार्क की जरूरत होगी? ज्योमेट्री में 15 15 30 हो गए ना, 35। अगर तूने 5 मार्क भी ज्योमेट्री में ला दिया ना बच्चा, तो तेरा हो गया 35 मार्क, तू हो गया मैथ्स में पास, तू हो गया मैथ्स में पास, हो गया, कॉन्ग्रेचुलेशन। तू बोलेगा सर ये टीचर देंगे ना मिल जाएगा, ठीक है। ये 5 मार्क ज्योमेट्री, मेरे को ज्योमेट्री बहुत हार्ड लगता है, ये 5 मार्क किधर से लाऊंगा, मेरे को कुछ समझ में नहीं आता, पाइथागोरस चाचा भी समझता नहीं है, और कुछ सर्कल विरकल तो तुम्हारा ऐसा गोल गोल जाता है, ऐसा गोल गोल, अंडा भी मेरा गोल गोल आता है मार्क्स, ठीक है, सर्कल। एक काम कर, ये जो चैप्टर है ना ये सीख ले, इसमें से तेरे को 5 मार्क पक्का आ जाएगा। ओके, एक 3 मार्क का सम आएगा, एक 2 मार्क का सम आएगा, 5 मार्क तेरा पक्का है, ठीक है। तेरे को कुछ भी नहीं आता तो भी सर ये अलजेब्रा का 15 मार्क क्यों ले रहे, 40 में से 15 बोले तो मेरा स्कॉलर दोस्त को भी नहीं आता, अपने को 15 नहीं आएगा, 10 तक मेरा बोले 10 तक आ सकता है। बोला ठीक है तुझे 10 मार्क आएगा, ठीक है चल तू मैथ्स में 10 मार्क ला, चल ये ले। अभी दूसरे बच्चे मेरे स्कॉलर बच्चे सोच रहे होंगे कि सर अगर ये लड़का 10 मार्क इधर लाएगा <laughs> तो फेल हो गया ना सर, ये तो फेल हो गया। मैं बोला कैसे रे कैसे? अरे सर 10 और 5 15, 15 15 30 मार्क हो गया, पूरे 100 में से 30 तो फेल हो गया मैथ्स में। <laughs> नहीं, फिर भी तेरे को पास होने का चांस है। तू बोलेगा कैसे? अरे सर 100 में से 35 चाहिए ना पास होने के लिए। ए भाई तू SSC Board में, SSC Board में किधर है तू? SSC Board में इधर एक रूल होता है, मैथ्स और मैथ्स का भाई साइंस, मैथ्स और मैथ्स का भाई साइंस, मतलब क्या समझ, तुझे ना पानी पूरी खाने का मन है और बीस रुपया प्लेट है पानी पूरी, और तेरे पास पंद्रह रुपये ही है। अब तू एक प्लेट पानी पूरी खा नहीं सकता, तुझे पांच रुपए की जरूरत है, तो तू क्या करेगा, अपने भाई से लेके, भाई पांच रुपया देना बाद में देता हूँ। तो भाई ने पांच रुपया दिया, तेरे को पंद्रह और पांच बीस रुपये हो गए, तूने पानी पूरी वाले को दिया, एक प्लेट पानी पूरी खाया, तृप्त हो गया, आहा। तो वैसा ही कुछ इधर भी होता है, मैथ्स और साइंस। मैथ्स में तुझे मिल गए थर्टी मार्क्स, ले अभी साइंस में क्या होता है, प्रैक्टिकल होता है, ओके। तो साइंस में अपने को सौ में से चालीस पैंतालीस आराम से आते हैं। समझ तूने साइंस में पैंतालीस मार्क ला दिए, क्योंकि उन्नीस अठारह उन्नीस मार्क तो प्रैक्टिकल में सबको उन्नीस बीस आते, सबको साइंस प्रैक्टिकल ऐसे बता देते टीचर लोग। और फिर साइंस वन टू मिला के कम से कम चालीस पैंतालीस तो आएगा, नहीं आएगा तो चल ना, कम आएगा तो फोर्टी वन आ गया, चल ना, तू एकदम अपने आप को गधा समझ रहा तो मैं क्या करूं, चल फोर्टी वन आ गया। तो हमारा महाराष्ट्र बोर्ड क्या बोलता है, SSC Board, कि भाई मैथ्स और साइंस दोनों मिला के सत्तर के ऊपर होना चाहिए, दोनों मिला के सत्तर के ऊपर या तो बरोबर होना चाहिए। अभी ये दोनों मिला के कितना हो गया, तीस और इकतालीस, इकहत्तर हो गया। क्या ये सत्तर से ज्यादा है या बरोबर है? हाँ, सत्तर से ज्यादा हो गया, तो तू पास हो गया, तू मैथ्स भी पास हो गया। कैसा सर, पांच मार्क कम है ना? अरे भाई से ले लेने का, ए भाई पांच मार्क देना, तो इसको थर्टी प्लस फाइव हो गया, थर्टी फाइव हो गया, और इसका मार्क थर्टी सिक्स हो गया, खत्म। तू साइंस में भी पास, तू मैथ्स में भी पास। भाई तरीके बहुत है, फेल कोई होगा नहीं, तू चाहेगा ना तो ही फेल होगा, एकदम पेपर ब्लैंक रख के आए तो ही फेल होगा। थोड़ा थोड़ा भी ला दिया ना मार्क्स, अलजेब्रा में दस, ज्योमेट्री में पांच, इंटर ये तो टीचर दे ही देगा, तीस मार्क हो गया, साइंस में थोड़ा खींच लेगा तो हो गया। तू कितना भी कोई वीक स्टूडेंट है वो पास हो जाएगा। समझ में आ रहा है? यस, समझ में आ रहा है एकदम। तो अभी आगे चलते, अब ये जिसको ज्योमेट्री लगती है टफ, उसके लिए ये चैप्टर होगा वरदान, क्योंकि उसको कम से कम पांच नहीं रहे दस पंद्रह मार्क्स, जिसको कुछ नहीं आता ना, एक ही चैप्टर करके जाएगा तो भी पांच से दस मार्क आराम से उसको आ जाएंगे, टेंशन मत ले, क्योंकि बाकी भी तो कुछ ना कुछ करेगा। अब देख यहाँ पर ये जो चैप्टर है इसके अंदर शुरुआत करते, एकदम शुरू से शुरू करूंगा, बेसिक से। देख दो ही एक प्रैक्टिस सेट है, बहुत ज्यादा क्वेश्चन नहीं है। पहले में कुछ चार क्वेश्चन है, ओके, एक दो तीन चार, और दूसरे प्रैक्टिस सेट में बात करेंगे तो सात, टोटल ग्यारह क्वेश्चन कराऊंगा। कितने? दस और एक ग्यारह, दस और एक ग्यारह, चैप्टर हो गया खत्म। तो सिर्फ ग्यारह क्वेश्चन करने के लिए पैदा हुआ ज्योमेट्री में? नहीं रे, अपन सब करेगा शुरू से, अपन पांचवी छठी का भी सम इधर कर डालेंगे, जिसको कुछ भी नहीं होता होगा ना उसको भी आना मांगता है। तो कैसा आएगा बेटा, देख एकदम ध्यान से, ज्योमेट्री के जी से शुरू शुरू करते, ज्योमेट्री के जी से शुरू करते, ज्योमेट्री, जियोमेट्री, जानकी मोटरी, ये होता है ज्योमेट्री। इसको हिंदी मराठी में बोलते हैं भूमिति। समझ में आ रहा है? इसमें होता क्या है कि हम लोग एकदम पॉइंट से शुरू करते हैं। ये होता है पॉइंट, पॉइंट इंग्लिश में बोलते हैं पॉइंट, हिंदी मराठी में बोलते हैं बिंदु, मेरी प्यारी बिंदु, अरे बिंदु रे बिंदु, तो ये होता है पॉइंट। इस पॉइंट से होकर जाने वाली एक होती है रेखा, इसको बोलते हैं लाइन। लाइन रेखा, अरे हीरोइन रेखा नहीं रे, लाइन। ये होता है लाइन। लाइन के दोनों तरफ एरो होते हैं, एकदम ज्योमेट्री का ज्योमेट्री स्टार्ट कर रहे हैं। ये होता है लाइन, दोनों साइड में एरो होते हैं, एरो। लेकिन समझो एक साइड का एरो कट कर दिया, या हाथ मुझे दे दे ठाकुर, तो समझो एक साइड का हाथ कट कर दिया, ये ऐसे हो गया, इधर बाण है, इधर तो बाण नहीं है। ओके, तो क्या होगा बेटा, इसका नाम बदल जाएगा, ये हो जाएगा रे, अरे रे सुन रे किरण, ओ मेरी किरण, ये हो गया। मतलब कहना क्या चाहते हो सर? सर ये सब क्या पढ़ा रहे हो, क्या इस ज्योमेट्री के अंदर ये सब है? नहीं रे, ज्योमेट्री का एकदम बेसिक बता रहा हूँ शुरू से, A B C D E F G H I, वहां से ये पॉइंट, ये लाइन, ये रे, एक हाथ कट गया रे। अरे सर शोले पिक्चर में तो गब्बर के दोनों हाथ काट दिए थे, यह हाथ मुझे दे दे ठाकुर, तो दोनों हाथ काटे थे, चल इसके भी दोनों हाथ काट देते हैं, क्या होगा अगर मान ले दोनों हाथ काट दिया तो भाई, अरे दादा ये हो जाएगा सेगमेंट। क्या हो जाएगा? सेगमेंट। इसको बोलते हैं रेखाखंड। ओके, एकदम इसको रेख भी बोलते हैं शॉर्ट में, रेख, इसको सेग भी बोलते हैं। तो ये एकदम बेसिक हो गया, एकदम बेसिक। ज्योमेट्री की शुरुआत बिंदु से होती है, एक बिंदु से यानी पॉइंट से लाइन बनती है, लाइन के दोनों तरफ एरो रहा तो लाइन, एक ही तरफ एरो, इधर या इधर किधर भी रहा तो रे, और अगर एक भी एरो नहीं है तो सेगमेंट। आगे चलो, अब ये जो सेगमेंट होते हैं या कोई भी तीन लाइन है उससे घिरी हुई कोई डायग्राम है, तीन लाइन ऐसे मिलते हैं तो इससे बन जाता है ट्रायंगल। अरे सर ये सब हमको मालूम है, तुम ये सब क्या सिखा रहे, ये सब हमको आता, ठीक है ना, आता है तो रिवाइज हो जाएगा, देख लेना थोड़ा देर, सब एकदम जीरो से हीरो तक, ठीक है। <clears throat> ये ट्रायंगल, हिंदी में त्रिभुज, मराठी में त्रिकोण, ये तीन है। अगर चार चार साइड हो गई तो इसको बोलते हैं क्वाड्रिलेटरल। अरे वाह वाह, ये सब हमको आता है। क्वाड्रिलेटरल म्हणजे चौकोन, चतुर्भुज। ये अभी क्वाड्रिलेटरल के बहुत सारे टाइप होते हैं, सब बता दूंगा, टेंशन मत ले, टेंशन मत ले। ओके, ये ट्रायंगल हो गया, क्वाड्रिलेटरल हो गया। सर चार से ज्यादा साइड हुई तो एक दो तीन चार पांच, अभी बोलो, बहुत बता रहे तुम, अभी बताओ। और बताने का क्या, ये पांच साइड है तो पंचभुज। अरे पंचभुज सर इंग्लिश में बोलो, अरे पेंटागन रे, पेंटागन, ये लिखना पेंटागन, समझ गए। छह साइड है तो हेक्सागोन, छह साइड होता है क्या सर? हाँ ना, ये देख ऐसा भी होता है, इसको बोलते हैं हेक्सागोन। सर हम लोग के बुक में तो नहीं है ये, तो सीखेगा नहीं क्या? सब सीख लेना, खाली एग्जाम के लिए पढ़ रहा है क्या? पूरा सीख। ओके सर, इसको मराठी में क्या बोलते हैं, हिंदी में क्या बोलते हैं? षटभुज। ओके, इससे ओके।
अभी चलो, और सर बहुत ज्यादा रहा तो आठ दस साइड रहा तो उसको बोलते हैं पॉलीगॉन। क्या बोलते हैं? पॉलीगॉन। पॉलीगॉन बोले तो बहुभुज, बहुभुज, बहु मतलब बहुत सारे, पॉली मल्टीपल, बहुत सारे साइड्स रहेंगे। सर ये सब तो हो गया, चलो ये सब है। सर ये ट्रायंगल के बीच में ये रहता है, इसको क्या बोलते हैं? अरे इसको एंगल बोलते हैं, एंगल, ऐसा ये एंगल होता है जीरो डिग्री थर्टी डिग्री। अपन डी लेके बनाते हैं ना, प्रोटेक्टर से बनाते हैं, तो ये एंगल हो गया, इसको कोन बोलते हैं, एंगल या तो कोन। ये सब ज्योमेट्री के बेसिक शेप है, बेसिक एकदम प्यार मोहब्बत से एकदम बेसिक शेप है, समझ में आ रहा है? अरे बच्चों लोग तुम लोग चैट में भी बता रहे रे, अरे yes Patil, all the best Patil, ठीक है। तो ये एकदम बेसिक चीजें हैं जो आपको आनी चाहिए। अभी अभी मैं तुमको बताने जा रहा हूँ, देखो इसके ट्रायंगल के अलग अलग थ्री टाइप्स होते हैं, तुमको पता ही है ना, equilateral triangle, isosceles triangle, scalene triangle, ये सब होता है। क्वाड्रिलेटरल के अलग अलग टाइप होते हैं, रेक्टेंगल होता है, स्क्वायर होता है, है ना, वो सब वो सब अभी नहीं देखेंगे हम, कंस्ट्रक्शन पे ध्यान देंगे। अभी मुझे कोई बोले कि भाई लाइन मारो, लाइन मारो, सर किधर लाइन मारने का है? अरे लाइन ड्रॉ करने का रे, अपनी भाषा में लाइन मारना बोल रहे। चलो लाइन ड्रॉ करो, ड्रॉ अ लाइन, ए रुक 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 दादा रुक, draw a line, draw a line of 4.5 centimetre. पहला क्वेश्चन है 4.5 सेंटीमीटर का लाइन ड्रॉ करो। कैसा करने का सर? अरे स्केल उठाने का और पेंसिल उठाने का। सर पेन से किया तो चलेगा, नहीं चलेगा रे, पेन कौन बोला तुमको? हमेशा ज्योमेट्री के ये फिगर है वो स्केल से करने का, यूज स्केल एंड पेंसिल, ऐसा स्केल कर लेने का। और समझो इधर स्केल में जीरो रहता है ना, जीरो उधर से लेने का, और फोर कहाँ पे आता है उसके बाद फोर और फाइव के बीच में फोर पॉइंट फाइव लेने का। चल हटा सबत की घटा। देख बेटा ये आ गया, इसको नाम देने का ए बी, अगर बोला है नाम तो देने का, नहीं तो छोड़। फोर पॉइंट फाइव। देखो लाइन मारना आ गया तुम लोग को, कॉन्ग्रेचुलेशन, बधाई हो, लाइन खींचना आ गया, लाइन ड्रॉ करना आ गया, वाह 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 वाह। या वैष्णवी बोल रही समझ में आ रहा है, छठी सातवीं का बता रहा वो तो समझ में आना ही चाहिए। अभी धीरे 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 तुम लोगों को मैं दसवीं का बताऊंगा और तुम बोलोगे वाह ये क्या बता रहे सर। मैं तुमको नोन टू अननोन लेके जा रहा हूं, जो तुम्हें पता है उससे जो नहीं पता है वहां तक लेके जा रहा हूं, ज्ञात से अज्ञात तक। समझ में आ रहा है? नोन जो तुम जानते हो उसको करते करते जो नहीं जानते वो भी सीख जाओगे। ओके, तो ये हो गया लाइन ड्रॉ करना। सर ये जो ड्रॉ लाइन है पहला क्वेश्चन था, इसमें अगर हमको बोला कि draw a perpendicular bisector, draw a perpendicular bisector, draw a perpendicular bisector करो, तो बोलेगा सर ये क्या होता है? लंब समद्विभाजक बोलते हैं, लंब समद्विभाजक। ओके, लंब समद्विभाजक, ड्रॉ परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, हिंदी में लंब समद्विभाजक। ओके, इस तरीके से ऐसे होता है बेटा, यानी दो टुकड़े में बांटने वाला। तो क्या आएगा? तो भाई देख, अगर हमको बोला कि कोई एक लाइन है ये 4.5, उसको ही परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करो, तो अपना स्केल लेने का बेटा, स्केल ले ले जितना, हम्म, रुको स्केल नीचे है भाई, थोड़ा जगह तो दे उसको। हाँ, एक स्केल से अपन ने लाइन मार लिया, लाइन मार लिया, चलो लाइन मारा, ठीक है। अभी बोला इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करो। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर मतलब कि सपोज अपना ये जो है इसका नाम है ए और बी, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करना मतलब क्या? सर ये हमारे बुक में है क्या? अरे नहीं रे, ये तेरे बुक में नहीं है। तो तुम क्या सिखा रहे? अरे बचपन का, बचपन का मतलब छठी सातवीं आठवीं में सिखा ना, वो सब आएगा तो दसवीं का आएगा ना, समझ रहा है क्या नहीं? नमन क्या बोल रहा है आप, हीरो लग रहे। अरे सलमान, अरे नहीं सलमान खान के ऊपर बहुत केस है, सलमान खान मत बोल। मैं ये देख ए बी, अभी इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर मतलब हिंदी में यह बोलते हैं, ध्यान से सुन, मतलब क्या करने का, राउंडर लेने का, राउंडर, राउंडर मतलब रहता है ना गोला प्रकार रहता है, वो ऐसा उठाने का, ऐसा आधे से ज्यादा लेने का, मोर देन हाफ डिस्टेंस लेने का, और एक ऊपर आर्क मारने का, एक नीचे आर्क मारने का। तू हटना, फिर से फिर से फिर से देखो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कैसे ड्रॉ करते हैं, देखो सब लोग। राउंडर है ना तुम्हारे पास, राउंडर लेने का, ऐसे राउंडर यहाँ पे रखा और एक ऊपर आर्क ड्रॉ किया ऐसे, और वही मेजर से नीचे मोर देन हाफ, फिर वो ऐसे ही रखने का और ये साइड रखने का, राउंडर ऊपर आर्क ड्रॉ किया और नीचे जहां भी कटेगा, हम्म, थोड़ा सा रुको एक मिनट, हाँ थोड़ा सा गलत हो गया। तो इस तरह से करने का, जैसे मैंने बताया ना, ऊपर और नीचे करने का। एक मिनट बराबर है, रुको, ये यहाँ पे रखा और ऐसे कट किया यहाँ से। अब क्या करने का, मोर देन हाफ, ये तुम लोगों को मालूम है ना आर्क मारना, तो उस तरह से आर्क खींचा भी दोनों को मिला है जहां भी कटता है। राउंडर से करना, गोला प्रकार से, खच खच, चल ये इस तरह से आया। तो इसको बोलते हैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। ये इसको 90 डिग्री पे जा रहा है और आधा आधा दो टुकड़ा कर दिया, देखा, दो टुकड़े कर दिए, दो टुकड़े कर दिए, ये आधा हो गया। समझो ये पूरा 10 है ना, तो ये 5 और ये 5 हो गया, ये पूरा 10 है तो ये कितना हो गया, 5 और ये 5 हो गया। तो ये बोलते हैं ड्रॉ अ परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, लंब समद्विभाजक खींचना किसी भी लाइन पे। सर ये तो आ गया, नमन गाना गा रहा है, अरे भाई बचपन का सोल्यूशन भूल न जाना रे, अरे वाह वाह वाह, बच्चा खुश हो गया। चलो अभी एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करना।
Draw angle bisector, draw angle कोण समद्विभाजक, ये सब आना चाहिए रे लाला। ड्रॉ एंगल बाइसेक्टर, समझो कि हमको बोला एक एंगल बनाओ 80 डिग्री का और उसका बाइसेक्टर ड्रॉ करो, कोण समद्विभाजक कैसे करना। तो देख उसके लिए क्या करेगा बेटा, एक एंगल बनाएगा। तू आजा लाला इधर घूम जा, हाँ चला जा, एक लाइन मारते हैं। चलो हम लोग दोनों इस स्केल का यूज करते हैं बच्चों, और स्केल का यूज करके एक लाइन ड्रॉ करते हैं। कर दिया। अभी एक एंगल बनाओ सर, कितना चाहिए एंगल, कितना चाहिए बोल बेटा। सर 80 डिग्री बोला ना इधर 80, हाँ चल ये राउंडर ला लिया, इसको यहाँ पे रखा। देख जब भी ऐसे होता है ना ऐसे काउंट करते हैं, ये लाल वाली लाइन हम्म, घूम घूम ही नहीं रही है, रुको रुको ये लाइन हमने टेढ़ी बना दी है, एक मिनट है रुको, सीधा सीधा बना दे, टेढ़ा लाइन हो गया था। चल बेटा ये एक हमने कर लिया, एक मिनट है कुछ दूसरा ही खुल गया, रुको रुको बेटा। यस क्या लिख रहा है, you are my inspiration. Himanshu आ गया क्या? अरे हिमांशु कैसा है रे बेटा? देखो अभी प्रोटेक्टर ले लो, 80 डिग्री है ना बेटा, इस पे रखने का इसे, ये जो सेंटर पे इसका सेंटर रखने का, ये आपके पास डी होता है ना, डी, ये मेरा पूरा इतना बड़ा डी, आधा डी रहता है ना, चांद चांद रहता है, चांदा। अभी 80 डिग्री बोला तो किधर आएगा 80 डिग्री, तो ये देखो ये मैच करने के जीरो जीरो, एकदम ध्यान से देखना, 10 20 30 40 50, अरे ये 90 है, ये गलत दिया है। तो यहाँ से आप देखेंगे जहाँ पे भी 80 लिखा होगा ना आपके प्रोटेक्टर में, 80 लिखा होगा, वहां तक ऐसे एंगल बना दिया समझो मैंने। चलो ये बना दिया, हम्म, एंगल बना क्या, हाँ ये बना दिया। देखो ये एक पॉइंट ले लिया, 80 का पॉइंट ले लिया मैंने, देखो ओके। अब मैं क्या करता हूँ, मेरी स्केल उठाता हूँ, ये देखो ये स्केल लेते हैं हम लोग, और जो ये पॉइंट बनाया था ना आपने चांदा से, चांदा यानी प्रोटेक्टर, डी भी बोलते हैं उसको, यहाँ पे रख के मैंने एंगल बना दिया है। हम्म, रुक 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 दादा, ये देखो ये बना दिया है। चल अब देखो ये मेरा 80 डिग्री का एंगल हो गया। अब हमको बोला था इसका बाइसेक्टर करो, बाइसेक्टर मतलब आधा आधा करने का, वो कैसे करते हैं, तो आप राउंडर ले लो अपने पास, राउंडर यानी गोला प्रकार, उसमें पेंसिल लगा दो या कोने पे रख दो, एक ऐसे ड्रॉ कर दो, किया। फिर राउंडर यहाँ रखो और थोड़ा सा इसको बढ़ा देने का, ज्यादा कर देने का, थोड़ा एक आर्क मारा, फिर यहाँ रख के एक आर्क मारा, जहां भी कट गया ना राउंडर से, ओके, इसको यहां से आप ज्वाइन कर दो, चले आजा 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 बच्चे आजा, यस यस, देखो स्केल से मैं दिया कट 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 कट, हम्म ये हो गया, चल आजा। तो इस तरीके से देखो हमारा ये कंस्ट्रक्शन हो चुका है। यहाँ पर जो तुमको आया है इस एंगल को मैंने आधा आधा कर दिया, अगर ये 80 डिग्री था ये 40 और ये 40 हो गया। तो ये कुछ बेसिक ड्राइंग्स होती है जो आपको आनी चाहिए, ठीक है। एंगल का नेमिंग कीजिए, ऑथर वो बोलता है अरे thank you भाई बताया, इस एंगल का नाम दे दो ए बी सी। बच्चा पैदा होता है तो नाम कौन देते हैं? माँ बाप। ये पैदा हुआ किसने पैदा किया? तुमने। सर हमने, आ तुमने ही तो बनाया ना, तुम लोग नाम दे देने का। <laughs> बाइसेक्टर कौन है? बी डी। इस तरीके से एसी चालू करो सर। तो इस तरह से कुछ चीजें हैं जो आपको आनी चाहिए। हो सकता है ये जो दिया है ना ऐसे कोई ट्रायंगल रहे, ऐसा कोई ट्रायंगल रहेगा, ऐसा हो सकता है। और आपको बोलेगा इस ट्रायंगल का नाम है ए बी सी, ओके, इस ट्रायंगल का नाम है ए बी सी। अगर ऐसा बोला तो क्या करने का, समझो आपको बोला एंगल बी का बाइसेक्टर करो इसका, आप ऐसे करने का। चलो अभी सर्कल कैसे ड्रॉ करते देखो, ये सब बेसिक है, ये आ गया तो चैप्टर बहुत इजी लगेगा। Okay, draw circle, draw circle of radius five centimetre, पांच सेमी त्रिज्या वाला सर्कल बनाइए। तो भाई फाइव सेंटीमीटर मतलब क्या करेगा, तू सबसे पहले स्केल उठा ले बेटा, चले दादा आजा इधर, स्केल उठा ले, ऐसे उठा लिया। अभी अपना राउंडर ले ले, राउंडर गोला प्रकार, इसके अंदर फाइव सेंटीमीटर माप ले, फिर राउंडर रख के गोल घुमा दे। कितना इजी है। मेरे पास एक दूसरा ही हथियार है, ये देख। अब यहाँ से मैं क्या करता हूँ, इसमें फाइव सेंटीमीटर सीधा ऐसा बना, तुम लोग राउंडर यूज करना। ये देख, ये सर्कल हो गया, मैंने समझो ये सर्कल बना दिया। तो ये ऐसे सर्कल बनाना चाहिए, तुम लोग राउंडर यूज करना। तुम लोग क्या यूज करेंगे, राउंडर, गोला प्रकार होता है ना, उसमें स्केल में फाइव सेंटीमीटर का डिस्टेंस लेने का, फाइव बोला तो फाइव, ज्यादा बोला तो ज्यादा, और ऐसा रख के घुमा डालने, खत्म। तो सर ये सर्कल बना के फायदा क्या है? अरे तो बनाना तो सीख। अभी समझ इसका रेडियस बोला था, यहाँ से मैं लेता हूँ, समझ ये रेडियस फाइव, तो ये फाइव सेंटीमीटर। ये दूसरे वाले प्रैक्टिस सेट में काम आएगा, जहां पर वो बार बार तुझे सर्कल बनाना पड़ेगा। तो राउंडर और स्केल यूज करके जितना भी रेडियस बोला है, त्रिज्या बोला है, उतने का सर्कल बनाने का। अभी और क्या करने का सब मैं आगे सिखाता हूँ, टेंशन लेने का नहीं। चलो अभी चालू करते हैं, अभी चालू करते हैं पहला पहला प्रैक्टिस सेट 4.1। चलो रेडी करेंगे। मैं ट्यूशन नहीं जाती राधिका, तो कोई बात नहीं, जाने की जरूरत क्या है, जब तेरे को Dinesh Sir रोज आठ आठ बजे रात को मैथ्स पढ़ा रहे, तो तेरा ट्यूशन तो इधर ही लग गया है, फ्री में, मुफ्त फुकट, एकदम। टेंशन क्यों लेते, ट्यूशन जाने की क्या जरूरत है, ट्यूशन से बढ़िया पढ़ा रहा हूँ, देख ले तू, नहीं समझेगा तो बोलना, मैं वो भी बताऊंगा। 4.1 देखो इस चैप्टर के अंदर दो ही प्रैक्टिस सेट है, एक 4.1 एक 4.2। 4.1 में सब समोसा दिखेगा, ट्रायंगल दिखेगा, चार ही क्वेश्चन है, 4.2 में गोल गोल लड्डू दिखेंगे, रसगुल्ले दिखेंगे, पापड़ दिखेगा। ओके, तो चलो पहले 4.1 करते हैं, चार क्वेश्चन। यहाँ पर हमेशा आपको दो ट्रायंगल दिखेंगे बेटा, ट्रायंगल एबीसी, ट्रायंगल एलएमएन। और देखो दिखेगा दो ट्रायंगल, इसको रफ में बना लेते हैं। एक ये ट्रायंगल मैंने रफ में बना लिया, ठीक है, एक और ट्रायंगल बना लिया। ओके, दिखेंगे दो ट्रायंगल, दो त्रिभुज हिंदी में, मराठी में दोन त्रिकोण असणार, English two triangles are there. अब होगा क्या, इसका नाम भी दिया है, ये इसका नाम है एबीसी और इसका नाम है एलएमएन, एलएमएन। हमेशा दो ट्रायंगल दिए रहेंगे पहले वाले प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चंस में। और उसमें ना A B B C C A इसका वैल्यू दिया है। ए बी कितना है 5.5 centimetre, B C 6 centimetre, C A C A 4.5 centimetre और ये भी सेंटीमीटर। इतना तीन साइड का वैल्यू दिया है। और बोलता है ना कंस्ट्रक्ट करो यानी बनाओ। ए भाई सब लोग अपनी टेक्स्ट बुक निकाल के बैठो, हिंदी मीडियम की बुक हिंदी में रहेगी, मराठी मीडियम की पुस्तक जी असणार मराठीत असणार, उर्दू मीडियम भाई आप अपने क्वेश्चन को पढ़ लो अपनी भाषा में, ये इंग्लिश का कॉमन क्वेश्चन है। बोलता है कंस्ट्रक्ट करो ट्रायंगल एबीसी और ट्रायंगल एलएमएन, ये दोनों को बनाओ। तुम बोले सर बना तो दिया, ए भाई ये रफ वर्क किया है, ऐसे अंदाज से बना दिया, असली में स्केल पेंसिल और राउंडर बिंडर यूज करके बनाने का है, ऐसा नहीं क्या बना दिया तो बना दिया। ये रफ है, इसको इधर लिखेगा रफ फिगर, रफ ऐसा लिखेगा, र, ए, रुक रे लिखने नहीं दे रहा ये, रफ फिगर, समझ में आ रहा है, कच्ची आकृति हिंदी में बोलते हैं, रफ फिगर इंग्लिश में। अभी देख तुम बोलेंगे सर इसका तो तीनों का साइड दिया है बरोबर, ये तीनों साइड दिया है, बाजू दिया है, भुजा दिया है, ये तो बना लेंगे, इसका तो कुछ भी मालूम नहीं है, ये कैसा बनाएंगे, बोलो बोलो बोलो। तो भाई इस प्रैक्टिस सेट में ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, तुमको दो समोसा देगा, दो ट्रायंगल, एक के बारे में सब बताएगा, हाँ ये ऐसा है वैसा है, फिर बोलेगा दोनों बनाओ। ये तो नाइंसाफी है ना, तुमने एक का डिटेल दिया दूसरे का तो देना चाहिए क्या नहीं, तो ये नहीं देगा। तो ये अपने को बोलेगा तुम लोग इसका खुद ही निकालो और खुद ही बनाओ। ऐसा कैसा कैसा इसका वैल्यू हम लोग कैसा निकालेंगे? उसके लिए एक डिटेल हमको दिया एकदम अच्छे से कि BC upon M N five upon four, ये जो बीसी है ना, ये बीसी और ये एम एन है ना, इसका साइड का रेशियो दिया, अनुपात दिया है फाइव अपॉन, बोलता है ये रेशियो दे दिया तुमको, अभी तुम करो। और बाद में क्या बोलता है, दोनों बनाओ, एबीसी को कंस्ट्रक्ट करो और एल एम एन को भी करो, दोनों बनाओ। तो ये ऐसे क्वेश्चन होंगे जिसमें दो ट्रायंगल की डिटेल में से एक का ही जानकारी दिया होगा, दूसरे का कुछ नहीं दिया होगा, लेकिन तुमको बोलेगा दोनों करो, तो तुम क्या करोगे?
तुम ऐसे करोगे कि ये जो ट्रायंगल की डिटेल दी है और ये जो रेशियो दिया है इसका यूज करना, इसका इस्तेमाल करना, इसकी वैल्यूज का यूज करके इसकी साइड का पता लगाओ। सीआईडी वाला प्रद्युमन बन जाए एसीपी, दया कुछ तो गड़बड़ है, पता लगाओ, पता लगाओ इसका लेंथ कितना है, पता लगाओ, बन जाना एसीपी बन जाना, सीआईडी वाले बन जाना। वो कैसा पता लगाने का सर? अरे मैं बताएगा ना, तू क्या टेंशन लेता, मैं बताएगा कैसा। फिर इसका सब वैल्यू जैसे ये तीनों का पता, ये पता चल गया, फिर दोनों का फटाफट बना देने का। सर कैसा बनाने का जल्दी बताओ। यस यस, सूरज नाइन्थ में तुम्हारा भाई है, अभी ये नेक्स्ट वीक से आने वाला है। ज्योमेट्री बहुत हार्ड है। अरे ज्ञानेश्वर बहुत इजी है यार, तू सीख तो सही। यस एकदम ध्यान से देख, <clears throat> देख एकदम कैसे करने का। देख दो टाइप के क्वेश्चन आएंगे इसमें। इस प्रैक्टिस सेट के अंदर चार क्वेश्चन है, पहले तो समझ ले। इस प्रैक्टिस सेट के अंदर चार क्वेश्चन है बेटा। पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, एक मिनट अच्छे से, एक मिनट। इस प्रैक्टिस सेट के अंदर चार क्वेश्चन है, वन टू थ्री फोर। पहला और तीसरा क्वेश्चन एक जैसा करना है, दूसरा और चौथा क्वेश्चन एक जैसा है। सर ये कैसे पता चला? मैं तुमको पहले ही बता देता हूं। देख इसमें नाम में देख, नाम में देख, A B C L M N कुछ भी मिलता जुलता है नहीं है, लेकिन समझ में लिखता हूं triangle P Q R similar triangle A B R. अभी देख इन दोनों में कोई है मिलता जुलता, कोई है जो दोनों में है? हाँ हाँ, ये देख आर, आर दोनों में है, यस आर दोनों में है। तो क्या करने का सर? अगर ऐसा कोई है उसको अलग तरीके से करने का, उसकी ये जो वैल्यूज पता नहीं है, सीआईडी वाले को बुलाने का नहीं, इसका सबका माप निकालने का नहीं। तो सर माप निकालेगा नहीं तो बनाएगा कैसा? उसका अलग टेक्निक है। अगर किसी भी दो ट्रायंगल के अंदर कोई भी एक मिलता जुलता है, कॉमन वर्टेक्स है, तो वो यहाँ पर जो बताया ना इसमें सेकंड क्वेश्चन और फोर्थ क्वेश्चन में वैसा ही है, उसमें कुछ लिखना विखना नहीं पड़ता, डायरेक्ट हो जाता है। वो भी बताओ, बताऊंगा ना, पहले पहला तो कर। चलो अभी पहले पहला करते हैं, एकदम ध्यान से देखो, प्यार मोहब्बत से करेंगे, कोई टेंशन लेने का नहीं, एकदम प्यार मोहब्बत से। भाई देख पहले तो ये लिख दे कि ट्राइंगल ए बी सी है वो सिमिलर, हिंदी में समरूप बोलते हैं, ट्राइंगल एल एम एन है, ठीक है, दो ट्राइंगल सिमिलर है, बरोबर। तुम लोगों ने एक चीज सीखी थी, याद करो, पता करो क्या चीज सीखी थी पहले चैप्टर में। A B A B upon L M जोड़ी बनाते हैं ऐसे, फिर B C upon M N, याद करो याद करो। फिर पहला और तीसरा लेने का ए सी, इधर पहला और तीसरा एल एन, याद आया याद आया याद आया? पहले चैप्टर में था whenever two triangles are similar, जब भी कोई दो त्रिभुज ऐसे समरूप हो तो उनके जो साइड्स होते हैं उनके रेशियो जो प्रपोर्शन में होते हैं। जैसे पहले स्टार्टिंग के दो लोग को ले लिया ए बी, तो उसके नीचे एल एम करने का, A B upon L M. फिर समझो बी सी किया तो उसके नीचे ये एम एन करने का, फिर पहला और तीसरा लिया ए सी, तो ये ये हमेशा याद रखो ऐसे करने का, ठीक है। इतना समझा। <coughs> अभी जो ये वैल्यू पता थी ना वो सब वैल्यू इधर रखो। देखो जैसे कि ए बी कितना था, ए बी देखो 5.5, इधर 5.5, ए बी की जगह पे 5.5, एल एम पता ही नहीं है एल एम, ठीक है बाद में देखते हैं। बी सी कितना देखो, B C six, B C six, M N कितना है, एम एन पता ही नहीं है सर, वो दूसरा वाला तो ऐसे ही बैठा है, उसको कुछ भी नहीं मालूम है, इसका मालूम है, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। एसी, एसी कितना है 4.5 upon L N, L N, अरे सर वो दूसरे वाले नीचे कुछ भी पता नहीं है। देखो यहाँ क्या दिया है, बीसी अपॉन एम एन दिया है, कितना है 5 अपॉन 4 है। अब ये देखो बीसी अपॉन एम एन है, बीसी अपॉन एम एन कितना दिया था, तो यहाँ पर हम इसको इसकी वैल्यू यहाँ लिख सकते हैं 5 अपॉन 4। तो ये सबकी वैल्यू लिख के BC upon M N five upon four था, मतलब ये सब भी 5 अपॉन 4 था। ऐसा करने का, हमेशा ऐसा करने का, जब भी कोई दो समोसे रहे यानी दो ट्रायंगल रहे और एक की वैल्यू पता है दूसरे की वैल्यू पता ही नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इस कंडीशन को लेंगे, दोनों ट्रायंगल को सिमिलर दिखा है, फिर दोनों का चुन चुन के रेशियो का साइज लिखेंगे, और यहाँ पर ये जो दिया रहता है ना ये वो यहाँ लेने का, जैसे बीसी अपॉन एम एन इधर ये इक्वल इक्वल है बरोबर, ये हो गया। फिर सबको जो वैल्यू ऊपर वाली पता थी ये तीनों वैल्यू ऊपर रख दिया, जो नहीं पता थी नीचे। अभी क्या करेंगे सर, इतना तो तुमने कर दिया, अभी रक्षाबंधन, रक्षाबंधन बोले तो अरे भाई ये देख, ये बहन है, ये बहन है बहन, और ये भैया है भैया, ओके, ये भाई है, ये बहन, ये बहन, समझ रहा है कितनी बहन, अरे इसकी तीन बहन है, अकेला भाई है, ये तीनों बहन चुन चुन के जाके पकड़ के राखी बांधेगी उसको। कैसे देख बताता हूँ, पहले तेरी बारी, चल रक्षाबंधन कर ले, 5.5 अपॉन एल एम, ये जाएगी इसके पास, आ हा हा राखी बांध दो, यस गिफ्ट मिलने वाला है। दूसरा देखो इसका हो गया, अब दूसरी बहन बोलेगी मेरी बारी मेरी बारी, अब ये 6 अपॉन एम एन है, ये जाएगी इसके पास भैया को राखी बांधने के लिए, गई गई गई। अब ये तीसरी बहन बोलेगी मेरी बारी मेरी बारी, अब ये तीसरी बहन है 4.5 अपॉन एल एन, ये जाएगी भैया के पास राखी बांधने, समझे। ये भाई अकेला परेशान, तीनों बहन से राखी बना रहा है, लूट जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, गिफ्ट दे दे के परेशान हो जाएगा, कमाता रहेगा तो कुछ नहीं, खुशी खुशी लुटाएगा। इसलिए तुम लोग कमाया करो कमाया करो, समझे। <clears throat> तुम बोलेगे सर अभी तो हम छोटे बच्चे हैं, नन्हे मुन्ने, हम कहाँ से कमाए, अभी नहीं कमा रहा है ना तो मेहनत तो कर कि आगे जाके कमावे, है कि नहीं, अच्छे से मेहनत कर, मार्क्स भी ला। सर ये तुम क्या करे, रक्षाबंधन बोल के हमको चिपका दिए, क्या इसका फायदा क्या है? अरे अभी होएगा देख फायदा क्या है, कैसा बोलता है ये देख, इसका ना क्रॉस मल्टीप्लाई कर, एल एम इधर जाएगा, <clears throat> ये फोर इधर आया, फाइव पॉइंट फाइव इंटू फोर इसके पास आया, आया ये एल एम इसके पास गया, फाइव इधर आ जाएगा, अदला बदली हो जाएगा रे, फाइव इधर आएगा, एल एम इधर गया, समझा। ये एल एम ऊपर गया, ये रहा, फोर इसके पास आया, फाइव एल एम, ये दोनों अदला बदली हो गए। फायदा क्या है, कट मारना, पाँच एक पाँच, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा five, one point one into four हो गया। सो एल एम कितना आ गया बेटा, four into one point four, eleven four जा फोर्टी फोर पॉइंट फोर आ गया। ओके खत्म करना है, ओ माय गॉड मुझे जल्दी खत्म करना पड़ेगा आज, क्योंकि अभी मेरा नौ बजे यार इंजीनियरिंग वाले जो बच्चे हैं एंट्रेंस वाले उनका लेक्चर है, तो मैं एक सम बताता हूँ, टेंशन मतलब पूरा करते हैं। पाँच मिनट दो सर प्लीज प्लीज मेरे बच्चों के लिए पाँच मिनट दे दो। देखो बेटा ये हमने निकाल लिया एल एम, तो याद करो ये दो समोसा थे, इस L M M N N A दूसरे का कुछ पता नहीं था, बेचारा लावारिस था, अनाथ था, माई बाप का पता नहीं है। हमने उसके माँ बाप को ढूंढने की जिम्मेदारी ली और उसमें उसके माँ का पता लगाया, एल एम आ गया फोर पॉइंट फोर। तो भाई तू आ गया है, तेरी माँ पता चल गई फोर पॉइंट फोर है। वो बोलेगा पप्पा कौन है मेरा, रुक तेरे पप्पा को भी ढूंढते। तो भाई देख दूसरा दूसरा इधर से देख, अभी इधर एम एन ऐसे ही कर, ये सिक्स है, ये फोर आने दे, फोर आने दे, बरोबर एम एन उधर जाने दे, ये फाइव तू इधर नीचे आ जा, दोनों अदला बदली कर लो रे दादा। फोर गया सिक्स के पास, एम एन गया इधर, फाइव इधर आया, ओहो कुछ भी नहीं कट रहा सर, तो कैसे करेगा, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव, ठीक है एक मिनट, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव और ये आ गया एम एन। अभी इसको कट करना पड़ेगा ना सर, कट कर देते ना, तो फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव एट जा फोर्टी। एक काम करते इसको पहले एम एन लिख देते, एम एन इस तरफ, M N is equal to five four जा ट्वेंटी, फाइव एट जा फोर्टी। तो भाई एम एन आ गया, अरे इसका पप्पा भी आ गया रे, एम एन फोर पॉइंट एट किधर है, एम एन फोर पॉइंट एट है, आ हा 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 दो जन आ गए। ये बोलेगा ठीक है ये तो ठीक है, मेरी बहन को लाओ, एल एन को लाओ, बोले ठीक है। इधर से देख, ये इसको कर फोर पॉइंट फाइव, फोर इधर आ गया, into four upon equal L N तू उधर जा रहे, तेरी वैल्यू निकालने की है, फाइव तू इधर आ रहे बेटा, अभी कट मार, फाइव से ये कटा तो जीरो पॉइंट फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, ओके तो ये एल एन आ गया बेटा, L N four into zero point nine thirty six, three point six आ गया, समझा। ये फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव होता है ना, बट डेसिमल था, बिंदु था दशमलव, तो जीरो पॉइंट नाइन आया, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, तो ये एल एन आ गया दादा, इसकी बहन भी आ गई थ्री पॉइंट सिक्स। अरे ये समोसा अलग बैठा था, इसका कुछ पता नहीं था, सब पता चल गया, सब पता चल गया, बस हो गया खत्म, गेम ओवर, दोनों की वैल्यू पता चल गई सारी। तो अब तुम बनाओगे समोसा ट्रायंगल बनाओगे। सर कैसा बनाने का वो भी सिखाओ, अरे वो भी सिखाएगा, देख इधर ही सिखाएगा, तू टेंशन लेने का नहीं। देख सबसे पहले ये बनाएगा, ये बी सी सिक्स है, ए मेरे स्केल आजा, सिम सिम खुल जा, सिम सिम स्केल आजा रे बाबा, यस, ये देखो आ गया अपना स्केल, स्केल आ गया। अभी ये दोनों को बना ना, अभी हम लोग को माप मालूम है। ये स्केल इधर आ जाए, चल पहला इसको बना, इसको व्हाइट वाले समोसा को बना। तो बेटा देख इस तरह से करेगा। ये कितना है, बीसी सिक्स सेंटीमीटर है। यस, ये देखिए क्या है, बीसी सिक्स सेंटीमीटर है। तो यहाँ से लेके सिक्स सेंटीमीटर स्केल और पेंसिल से ड्रॉ कर देना। अब यहाँ पर देखा क्या बोलता है, बी ए फाइव पॉइंट फाइव है, तू राउंडर ले लेगा फाइव पॉइंट फाइव। यहाँ से जो फाइव पॉइंट फाइव है इसे माप लेगा, राउंडर में फाइव पॉइंट फाइव पे ऐसे कट मारेगा फाइव पॉइंट फाइव। फिर ये देख सी से ए कितना दूर है, फोर पॉइंट फाइव, तो यहाँ से फोर पॉइंट फाइव माप लेगा, यहाँ से राउंडर के अंदर और कट मारेगा। अरे कटा ही नहीं सर, कटा ही नहीं। तो क्या करेगा, वापस से ये वाला जो वैल्यू था ना, ये वापस ऐसे कट मारेगा, कट गया। अब क्या करेगा, इसको यहाँ से बना देगा, ठीक है। ये बहुत कम हो गया, रुको एक मिनट ना, फिर से बताता हूँ, फिर से मैं अंदाज से बता रहा हूँ, राउंडर नहीं है मेरे बोर्ड में इसलिए। चलो फिर से देखो, ये बना दिया सिक्स सेंटीमीटर। अभी यहाँ से फाइव पॉइंट फाइव का मेजर लेगा, फाइव पॉइंट फाइव का मेजर ऐसे फाइव पॉइंट फाइव स्केल और राउंडर यूज करके फाइव पॉइंट फाइव का मेजर ले लिया इस तरह से राउंडर से। फिर यहाँ से सी से फोर पॉइंट फाइव है, तो यहाँ से फोर पॉइंट फाइव का मेजर ले लिया स्केल में, यहाँ से गया कट कर दिया, जहां भी कट होगा वो पॉइंट अपना ए आ जाएगा। ये पॉइंट आ गया ए, ए आ जा बाबा आ जा, मिला दे मिला दे, इसका संगम कर दे, ट्राइंगल बना दे। देखो बेटा देखो, इस तरह से जहां पे भी कटा था उसको मिला देंगे। तो ये मिला दिया रे देवा, ये देख अभी इसको आ जा रे, आ जा, आ जा, इस साइड से मिला, देखो एकदम अच्छे से प्यार मोहब्बत से मिला देते इसको। हम्म, हम्म। चलो ये हो गया, इसको मिला दिया। तो ये पहला समोसा तैयार। पहले समोसे का नाम था ए बी सी। ओके, इसकी वैल्यू क्या थी फाइव पॉइंट फाइव, अच्छे से प्यार मोहब्बत से लिखने का, फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, नीचे सिक्स सेंटीमीटर, ओके इधर है फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो ये पहला समोसा था यार, नाम भी अच्छे से लिखने का भाई, सजा धजा के। इसको चाहिए तो बाद में पेटी में पैक कर देने का। बोले सर कैसे? अरे स्केल और पेंसिल यूज करके ऐसा पेटी में पैक कर देने का। कितना चिकना दिख रहा है ना तुम्हारे जैसा, वाह। अब ये दूसरा समोसा बनाओ, ये तो वही लावारिस है अनाथ बच्चा है जिसकी वैल्यू पता नहीं थी और इतना मेहनत करके हमने उसकी वैल्यूज निकाली थी और उसमें लिखी थी। हाँ ना ठीक है, उसको भी बनाओ क्योंकि इधर बोला है दोनों बनाना है। वो कैसे बनाएंगे हम लोग, तो भाई थोड़ा ऊपर करते हैं, एम एन चाहिए फोर पॉइंट एट, चल भाई स्केल आ जा, स्केल को लाओ, हाँ आ गया स्केल आ गया, ये फोर पॉइंट एट बनाओ। तो भाई स्केल और पेंसिल यूज करो और फोर पॉइंट एट का ऐसे लाइन ड्रॉ करो। फोर पॉइंट एट, जीरो तुम्हारे स्केल में होता है ना, जीरो के बाद फोर, फोर के बाद आठवीं लाइन छोटी छोटी होती है ना, फाइव के पहले। ओके फोर पॉइंट एट हो गया, एम एन हो गया भाई, इसका नाम भी लिख दो एम एन। तो बेटा इसके ऊपर एल है, एल कितना है फोर पॉइंट फोर, तो आप राउंडर ले लो, राउंडर में स्केल में फोर पॉइंट फोर, यहां से जहां भी फोर पॉइंट फोर आता है हम्म, यहाँ पे रखना, फोर पॉइंट फोर लेके कट मार देना, अरे बाबा तू क्यों भाग रहा है, <laughs> रुको एक मिनट, शर्मा रहा है ये। ऐसे रखना, 4.4 में ऐसे कट मार देना यहाँ से। फिर इधर एन से कितना चाहिए दादा, 3.6 चाहिए, तो एन 3.6 यहाँ स्केल में ले लेना राउंडर में, और 3.6 पे कट मार देना। ये तो मिल ही नहीं रहा है तो वापस 4.4 बढ़ा दो। चल ये जो भी दो ट्राइंगल आ गए ना, इसको यहाँ से स्केल और पेंसिल यूज करके ऐसे कर देना। मैंने तो, मेरे पास देखो राउंडर नहीं है, थोड़ा सा गड़बड़ सड़बड़ बना है, पर बिल्कुल ऐसे ही बनाना। ये इसको अपन कर देते लाइन ड्रॉ, ये हो गया। अब यहाँ से इसको ड्रॉ कर दो, ये देखो ये हो गया, ठीक है। अब इसको ज्वाइन मार दो, ये रहा, चलो ये हो गया। चल हट, अभी इधर सबका नाम लिखो इधर देख के, ए तू हटना। हाँ ये देखो एल एम एन एल, एक मिनट, हाँ ये क्या आ गया, हाँ एल ये एम एन। अभी इसका क्या था, 4.4, 4.4 सेंटीमीटर, 4.8, ये नाम भी लिखने का मस्त था, और ये 3.6 सेंटीमीटर। और बाद में क्या है मालूम है ना, इसको अच्छे से स्केल पेंसिल यूज करके पेटी में पैक करने का, ये नीचे करने का, दूसरे पेज पे कर सकते हैं, मैंने इसी पेज पे कर दिया है। तो देखो बेटा ये पहला क्वेश्चन है, बिल्कुल ऐसे करना था। ओके ये पहला क्वेश्चन है, हम्म हटा दो। चलो अभी तुम्हारे सामने पूरा पहला क्वेश्चन बोर्ड पे दिख रहा होगा पूरा, कैसे मैंने किया। देखो 4.1 का पहला क्वेश्चन क्या किया, देखो बहुत प्यार मोहब्बत से किया। ओके सुबह क्यों नहीं लेते हैं लेक्चर आप? अरे भाई सुबह ग्यारहवीं बारहवीं का लेता हूँ ना बेटा, मैं आपके लेक्चर से क्लास के टॉपर हूँ अजय। अरे वाह, yes very good Neon, very good. देख बेटा ये पहला क्वेश्चन है ना, इसके जैसा ही बिल्कुल है ना हमारे बुक में तीसरा क्वेश्चन है। आप लोग तीसरा भी खुद से करना, पहले के बाद तीसरा खुद से करना। यस ओके, पहला क्वेश्चन जैसा है वैसा तीसरा क्वेश्चन है, ये हो चुका है। यहाँ पर मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूँ कि थर्ड वाला जो क्वेश्चन है, देखो इसमें चार ही क्वेश्चन है, पहला और तीसरा एक जैसा है। क्या था भाई, एक पहले तो दो ट्रायंगल है, दो ट्रायंगल बनाने का, एक का सब वैल्यू दिया है दूसरे का नहीं दिया है, तो ये रफ वर्क है। दूसरे का जो है वैल्यू हम निकालेंगे, जो दो ट्रायंगल सिमिलर दिए ना उससे ये रेशियो निकालेंगे, जो वैल्यू पता थी वो रखेंगे, एक रेशियो पता था वो रखा, फिर रक्षाबंधन किया। ये तीनों जो बहनें थी इसका एक ही भैया था, इसको चुन चुन के एक एक करके सबके पास जाके राखी बांधेंगे, उससे जो ये L M M N L N है तीनों की वैल्यू आ गई। जब ये तीनों की वैल्यू आई तो यहाँ रख दिया। अब इन दोनों को बनाना चालू किया, पहले इसका सिक्स सेंटीमीटर ड्रॉ किया, फिर यहाँ से ए बनाया 5.5 पे और सी का आर किया 4.5, मिला दिया, पहला हो गया। फिर वैसे ही दूसरा बना दिया, बस इतना ही करना है। हाँ बैटरी लो ही लेक्चर खत्म कर दे। यस क्या बोल रहे बेटा, you are teaching too much funny and conceptual, due to this we got interest in study. अरे बहुत अच्छे, बहुत अच्छे मृणाल, बहुत अच्छे बेटा, ऐसे ही करो।
अजय बोलता है सर आप इतना अच्छा पढ़ाते हो कि मुझे ट्यूशन जाने की जरूरत नहीं पड़ती। अरे बहुत अच्छा यार, आप अपने दोस्तों को, आज मुझे थोड़ा अच्छा क्यों लग रहा है, क्योंकि यार 120 123 बच्चे देख रहे हैं, थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि इज्जत हो रही है। नहीं तो यार ये जो टीचर है इसके पाँच पाँच हजार बच्चे देखने वाले ग्यारहवीं बारहवीं सीईटी के, दसवीं को क्यों पढ़ाए, ऐसा होता है। ओके चलो कोई बात नहीं, ये पहला क्वेश्चन हुआ, इसके जैसा तीसरा करोगे, बैटरी मत चेंज करो, बंद कर दे। और कल दूसरा बताऊंगा, दूसरा चौथा कल बताऊंगा। पहला प्रैक्टिस सेट खत्म, आधा चैप्टर हो जाएगा, फिर और आने वाले दो तीन लेक्चर में चैप्टर खत्म। ओके चलो बाय एवरीवन, अपने दोस्तों को सबको बताओ। ओके सबको दोस्तों को बताओ। ओके चलो bye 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 bye. Channel को सब्सक्राइब कर लो, मेरे और दो चैनल है, Dinesh Sir Live Study जहाँ ग्यारहवीं बारहवीं की पढ़ाई होती है, दिनेश सर चैनल पे गाइडेंस आता है, वहां भी जा सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो, इसको तो करके रखो। Bye bye everyone.